Hello friends, good morning everyone. आप सभी का study with dev YouTube channel पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका पचास डे स्टडी प्लान, जिसका डे फर्स्ट आज है। अपना फर्स्ट डे आज स्टार्ट होगा। पचास दिन में ऐसा स्टडी प्लान मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। ले मतलब इसमें ये रहेगा कि आपको रेगुलर एक प्लान मिलेगा। उस प्लान में आपको कुछ भी करना है, कैसे भी करना है, करो या मरो, कुछ भी करो, लेकिन आपको वो प्लान फॉलो करना है। तो आपको सौ परसेंट है कि आपको एसएमएस कॉलेज अवश्य मिल जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे ये प्लान नहीं है, ये मजाक है, बहुत सारे कुछ भी बोलेंगे, लेकिन मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, मैं गारंटी लेता हूँ। कई रात कमेंट आया था, सॉरी एक कमेंट आया था कि हम तो प्लान फॉलो कर लेंगे, क्या आप गारंटी दोगे? हाँ, मैं गारंटी दे रहा हूँ, आप इस प्लान को फॉलो करके देखिए आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा वो मैं बताऊँगा। श्योर है, सौ परसेंट आपका सिलेक्शन होगा अगर इस प्लान को आप फॉलो करते हो। अब आप सभी के पास सबसे बड़ी डिमांड आती है कि हमारे पास इस चीज़ के नोट्स नहीं है। तो दोस्तों घबराए ना, नोट्स की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। जो भी पीडीएफ या क्लासें मैंने ले रखी है उनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर किसी चीज़ की क्लास मैंने नहीं ली तो उसकी पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उस बात के ऊपर घबराए ना और जाकर ले सकते हैं। तो आज का जो पचास डे प्लान है अपना, वो पीसीबी का रहने वाला है। पीसीबी के फुल पीसीबी का प्लान रहेगा। पचास दिन में आप अगर इस प्लान को अच्छे से फॉलो करते हो तो आपका सिलेक्शन सौ परसेंट है। और इस प्लान के तहत आप पीसीबी यानी कि फिजिक्स और केमिस्ट्री का तो एक एक बार रिवीजन भी कर सकते हो। ठीक है, चलिए तो देखते हैं क्या है प्लान। इस प्लान में सबसे पहले इसका मतलब ये कि अगर इस प्लान को डेली फॉलो करते हो तो आप सभी को government SMS nursing college अवश्य मिलेगा। मतलब जो फॉलो करेंगे उसमें इस प्लान के तहत आपको डेली चार घंटे पढ़ने होंगे। कितने पढ़ने होंगे? चार घंटे पढ़ने होंगे, ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। चाहे आप कहीं से भी पढ़ो, या तो मेरे स्टडी मटेरियल से पढ़ो या मेरे चैनल से पढ़ो या कहीं किसी भी चैनल से पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, लेकिन आपको ये प्लान फॉलो करना है। इस प्लान के तहत आपको चाहे करो या मरो, लेकिन आपको जो टॉपिक मैं डेली दूंगा वो टॉपिक आपको क्लियर करने ही होंगे। वो टॉपिक किसी भी तरीके से आपको पढ़ने होंगे। कैसे पढ़ने हैं, क्या क्या चीज़ उनमें पढ़नी रहेगी आपको, क्या पूरी थ्योरी पढ़नी नहीं दोस्तों। चलिए देखते हैं आगे। आपको डेली आपका स्टडी प्लान मिलेगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपको पूरे दिन में क्या पढ़ना होगा और क्या नहीं पढ़ना। और दोस्तों अपन आप भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लेना अगर आप नए हो तो। ठीक है, तो चलिए फर्स्ट पेज की ओर हम बढ़ते हैं। कुछ मोटिवेशनल कोट्स आपके लिए, यानी कि study with देव सपनों की उड़ान। याद रखना, study with देव आप सपनों के, आप सभी के सपनों को उड़ान देने के लिए आया हुआ है, तो ध्यान रखना। विद्यार्थी के लिए कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं होता, हारता वही है जो दिल से लड़ता नहीं है।
यानी कि विद्यार्थी के लिए कोई भी टारगेट, कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं होता, हारता वही है जो
हेलो बच्चों, अगर आपको English bolne में हिचकिचाहट होती है, अपने English interview की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज। Doubtnut App लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां English के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से English बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ Doubtnut पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
जो दिल से लड़ता नहीं है। No goal is too big for a students, the loser is the one who does not fight with his heart. यानी कि जो दिल से नहीं लड़ता वह हारता है फिर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन, कुछ इंपॉर्टेंट बात है इस प्लान के बारे में। आज पहले बार है तो इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन रहेगा, लेकिन प्लान देखे बिना कोई जाना मत। 8 नवंबर 2021 प्लान डे फर्स्ट, ठीक है। क्या है प्लान? तीन देख सकते हो, तीनों सब्जेक्टों का अलग-अलग प्लान, प्लान रहेगा। आपको इतना स्टडी मटेरियल मिलेगा जितना आप एक दिन में पढ़ सकते हैं। यानी कि इस प्लान में आपको इतने ही टॉपिक दिए जाएंगे जितना आप एक दिन में मतलब पढ़ सकते हो। जो मैंने टाइम डिसाइड किया 4 घंटे के अंदर अंदर उसे आप रिकवर कर सकते हो, इससे ज़्यादा आपको नहीं दिया जाएगा। आपको प्रत्येक विषय के लिए रोजाना 1 घंटा देना होगा, यानी कि एक विषय के लिए 1 घंटा देना है, यानी कि टोटल हो गए 3 घंटे। अभी लेकिन जैसे एग्जाम आएगा आपके प्लान में बदलाव किए जाएंगे और फिर आपके पास 1 घंटा बचेगा, यानी कि ती-, 1 घंटे तो आप दोगे सही, उसके बाद भी क्या बचेगा आपके पास, टाइम बचेगा 1 घंटे का। अब उसमें आपको पढ़-, जो पढ़ा है आपने, जो पढ़ा है दिन में, मतलब जो आप 3 घंटों में जो पढ़ा है उसको एक बार सुपर पीसली आपको पूरा पढ़ना, रिवाइज नहीं करना, सुपर पीसली देखना है कि कहाँ फॉर्मूले क्या थे, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको लगा था कि ये फॉर्मूले इंपॉर्टेंट्स हैं तो उनको दोबारा से देख लेना, रीड मार लेना है सिंपल तरीके से, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया आपका, अ, स्टडी प्लान का टाइमिंग। आगे क्या है, आगे है इसमें और साथ में आपको ये बताया जाएगा कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आएंगे और कौन से चैप्टर से कैसे और कहाँ से क्वेश्चंस आने वाले हैं, ये भी आपको साथ में बताऊंगा। अभी जो आगे स्टडी प्लान आएगा उसमें चीज़ भी आपको मैं बताने वाला हूँ। आपको 100% करना हो, कुछ भी करना, अगर सिलेक्शन लेना होगा तो ये प्लान स्लो, प्लान फॉलो करना ही होगा। आप अगर सिलेक्शन आपको इस साल सिलेक्शन लेना है तो इस प्लान को फॉलो करना ही होगा, चाहे कुछ भी हो प्लान को फॉलो करना ही पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं आपका आज का प्लान आपको क्या है, देखते हैं। जो प्लान है आपका बायोलॉजी स्टार्ट होती है। पीडीएफ के लिए आपको कुछ नहीं करना, अगर पीडीएफ आपके पास नहीं है, बायो की पीडीएफ में जो पढ़ा रहा हूँ उसकी पीडीएफ नहीं है तो मैं आरबीएससी के अकॉर्डिंग उसकी pdf link डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। और जिनकी वीडियो की क्लासेज हो चुकी है, जो क्लासेज में लिंक दे दूंगा, अगर आप हमारे चैनल से पढ़ना चाहते हो या कहीं और से पढ़ना चाहते हो तो वहाँ से पढ़ सकते हो, लेकिन आपको पढ़ना वही है जो मैं बता रहा हूँ, उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना, ठीक है।
तो चलिए बायोलॉजी स्टार्ट होती है। I think biology, biology के यूनिट फर्स्ट है आपकी, यूनिट फर्स्ट, यूनिट फर्स्ट है जिसमें से तीन से मिनिमम तीन क्वेश्चंस हर साल आते हैं। मिनिमम तीन क्वेश्चंस आपके इस यूनिट से आने वाले हैं। इस यूनिट्स का नाम है आवृत बीजों में जनन व विकास, यानी कि angiosperm plants reproduction and development. इस चैप्टर से हमेशा तीन से, इस यूनिट से तीन से चार क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन इसके टॉपिक्स इन यूनिट से आते हैं। ये यूनिट बड़ी है, इसमें चार चैप्टर इंक्लूड कर रखे हैं आरबीएससी ने, बट अपन लगभग डेढ़ चैप्टर इसमें लेके आए हैं आज डेढ़ चैप्टर के। तो इस यूनिट के कल भी क्वेश्चन बच, कल भी मैं कुछ टॉपिक आपको बताऊंगा, कल के प्लान में भी आपको टॉपिक फॉलो करने। आज के प्लान में अपने पास तीन से चार टॉपिक रहने वाले हैं, तीन से चार टॉपिक हैं जो देखते हैं कौन से, और इसमें से तीन से चार मिनिमम तीन क्वेश्चन या मैक्सिमम चार क्वेश्चंस आते हैं हर साल। तो ये यूनिट बड़ी है इसलिए मैं इसको दो दिन में, दो दिन के स्टडी प्लान में शामिल करूंगा, फर्स्ट डे में कंप्लीट नहीं होगी। तो आज आपको कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, उनमें क्या क्या पढ़ना है। आवृत बीजों में जनन कैसे होता है, कौन कौन सी विधि है, कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। कायिक जनन में कौन कौन सी विधि है, किस प्रकार होता है, लैंगिक जनन किस प्रकार होता है, लैंगिक जनन में कौन कौन से पार्ट्स पार्टिसिपेट होते हैं और अलैंगिक जनन की कौन कौन सी विधियां हैं, इन सब के बारे में आपको बस इतना सुपरफिशियली पढ़ना है, उनके एग्जाम्पल देखने और कुछ भी नहीं देखना। Reproduction in angiosperm plants, vegetative, asexual and sexual reproduction, English में मैंने आप सभी के लिए कंसिडर किया है। कायिक जनन के प्रकार, प्राकृतिक और कृत्रिम कायिक प्रवर्धन की जो विधियां हैं और कर्तनक वाली जो विधियां हैं, सारी विधियों के बारे में अपन को देखना है। मतलब ज़्यादा नहीं देखना, कर्तनक विधि कौन सी होती है और जो पत्ती वाली होती है उसमें किस प्रकार उनको एग्जाम्पल देखने, मतलब कर्तन, कर्तन के एग्जाम्पल क्या है, उनके पास एग्जाम्पल देखने आपको, और कौन से भाग से इसका जनन होता है, मतलब कायिक जनन कौन से भाग से होता है, उसका पत्ती से होता है, तने से होता है, ये चीज़ आपको देखनी है और आपको कुछ नहीं देखना। वैसे तो बहुत सारी थ्योरी आपको बुक्स में देखने को मिलेगी, लेकिन आपको पूरी नहीं देखनी। इनकी पीडीएफ अगर आपके पास नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। अगला टॉपिक है आपका बायो का ही है। अगला टॉपिक आपका कौन सा रहने वाला है, तो अगला टॉपिक है आपका लैंगिक जनन के भाग और एग्जाम्पल। जो लैंगिक जनन है, लैंगिक जनन होता है वो कौन कौन कहाँ होता है, मतलब किस प्रकार होता है, उसमें बाएं भाग कौन से होते हैं, बाएं दल, दलपुंज, ये सारे जो लैंगिक पार्ट्स हैं उसके सेक्सुअल पार्ट्स हैं, उन सभी पार्ट्स के बारे में आपको देखना है और उसके कुछ एग्जाम्पल्स आपको देखने हैं। अगला आता है आपका पुंकेसर और लघु बीजाणुधानी का जो चित्र आप सभी ने देखा होगा, सबसे इंपॉर्टेंट सबसे महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है। एक एग्जाम्पल होगा आपका लघु बीजाणुधानी का चित्र जो आपने देखा होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके अलावा जो उसकी भित्तियाँ हैं, टेपिटम वगैरह, उन सब के बारे में आपको पढ़ना है, जिसे प्राक कोश भित्तियाँ भी बोला जाता है। लघु बीजाणु जनन किस प्रकार होता है, उसमें क्या क्या बनते हैं, कितने लघु, एक लघु बीजाणु कितने बनते हैं एक साथ, कौन कौन से विभाजन होता है, ये चीज़ें आपको देखनी है। चतुष्क का निर्माण चतुष्क का निर्माण कैसे होता है, जो मतलब चार पांच विधियां हैं चतुष्क का निर्माण, खड़े खड़ा से कटना, आधा कटना, इस प्रकार किस प्रकार से बनता है वो देखना है। पराग कोश का स्फुटन, यानी कि पराग कोश जब स्फुट होता है, जब वो खुलता है, मतलब जब पराग पकने के बाद जब वो फूटता है तो उसके स्फुटन किस तरीके से होता है। नर युग्मोद्भिद की संरचना और परिवर्धन, यानी कि जो आपका पराग कण है जिसे नर नर युग्मोद्भिद बोला जाता है, वो किस प्रकार की संरचना होती है उसकी और उसका परिवर्धन किस प्रकार होता है। बस इतना ही आज को आज बायोलॉजी में आपको पढ़ना है। अगर आपको ये बायोलॉजी का प्लान अच्छा लगा हो और इसकी पीडीएफ आपके पास नहीं भी है, अगर आप एनसीईआरटी से पढ़ते हो तो भी बहुत अच्छी बात है और आरवीसी से पढ़ते हो तो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन आज आज एक घंटे में आपको मिनिमम में आपका एक एक घंटा यानी कि चार घंटे डेली लूँगा इस प्लान के तहत। बाकी इससे ज़्यादा अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आपकी मर्जी है, मेरे मैं कोई आपसे ज़बरदस्ती नहीं करूँगा। बस आपको ये इतना पढ़ना है। इंग्लिश मीडियम वाले भी देख सकते हो, इस प्लान की पीडीएफ की लिंक भी हमारी वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी, वहाँ जाकर इस प्लान की पीपीटी आप देख सकते हो। ठीक है, तो ये तो हो गया बायो का। चलते हैं अब अगले सब्जेक्ट की ओर, जो है हमारा प्यारा सब्जेक्ट फिजिक्स। यानी कि फिजिक्स की एक यूनिट में पूरी कंप्लीट करवाऊंगा। इसमें स्थिर वैद्युत यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक वाले जो यूनिट्स है उससे तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएंगे, मिनिमम तीन क्वेश्चन तो आएंगे ही सही। जो आपका बायोलॉजी की यूनिट निकली आवृत बीजी पादपों में जनन एवं विकास, उससे तीन क्वेश्चन मिनिमम और मैक्सिमम चार क्वेश्चन आएंगे, मतलब उससे भी तीन क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट है। इसी प्रकार स्थिर विद्युत की वाले से भी तीन क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आएंगे। इसमें कौन कौन से टॉपिक है आपको ध्यान रखने हैं। एक है आपका आवेश। आवेश क्या होता है, आवेश का जो फॉर्मूला है वो N E Q is equal to N E वाला। आवेश के गुणधर्म, आवेश के तीन चार गुण गुणधर्म हैं वो सारे। और कुलाम का नियम, कुलाम का नियम किस प्रकार है, यानी कि आपको फॉर्मूले से ही सारा काम चल सकता है आपका। F is equal to K Q one Q two upon R square, इस फॉर्मूले का यूज करना है आपको, इसको पढ़ना है, इसके अकॉर्डिंग किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो पढ़ना है आपको। बाकी इन सभी के अगर आपको फिजिक्स में दिक्कत आए, आप सभी कहाँ से स्टडी मटेरियल पढ़े, तो मैंने फिजिक्स की क्लासेज करवाई थी आपके स्थिर विद्युत के वाली, तो तीनों चारों क्लासों की लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Part one, part second, part third, part four, जहां तक ये पूरा चैप्टर होगा स्थिर विद्युत की, उसका सभी की मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप एक एक क्लास करके देख लेना। अगर आपने नोट्स बना रखे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर आपके पास बुक्स होगी तब भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैंने उस दिन आपको बताया था कि जब मैं क्लास लेता था तब मैंने बताया था कि नोट्स बनाते चलना आपको फ़ायदा रहेगा। जिन्होंने बनाए होंगे उनको फ़ायदा है, क्योंकि अब उनका अच्छे से रिविजन भी होगा और वो अच्छे से पढ़ पाएंगे। ठीक है, तो इस कुलाम का नियम हो गया। विद्युत क्षेत्र, बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र क्या होता है, विद्युत क्षेत्र बल रेखाएं क्या होती है, इनके गुणधर्म क्या होते हैं, आपको ये पढ़ना है। बहुत सारी चीज़ें आपको बुक्स में देखने को मिलेगी, नहीं पढ़नी। बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी, नहीं पढ़नी। आप अगर खुद के नोट्सों से पढ़ते हो तो बहुत हैवी चीज़ें आपको मिलेगी जो आपको बिल्कुल नहीं पढ़नी। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, द्विध्रुव आघूर्ण के कारण विद्युत क्षेत्र, अक्ष और निरक्ष दोनों पर आपको इतना पता होना चाहिए, उनका बस फॉर्मूला याद होना चाहिए। और लास्ट में आपको बलाघूर्ण पता होना चाहिए। बस इतना ही आपको पढ़ना है। Charge, properties of the charge, Coulomb laws, electric field and electric field lines, field due to electric dipole moment and torque. ठीक है, बस इतना ही आपको पढ़ना है। ठीक है, इसके अलावा जो अगले टॉपिक्स रहेंगे, फ्लक्स करना है, विद्युत फ्लक्स क्या होता है, गाउस का नियम क्या होता है, गाउस के नियम के अकॉर्डिंग विद्युत क्षेत्र और चालक व अचालक गोले पर विद्युत क्षेत्र अपन को निकालना आना चाहिए। यानी कि चालक गोले पर तीन स्थितियां होती है, अचालक गोले पर तीन स्थितियां होती है, गोले के बाहर, गोले के अंदर, और ये बस तीनों स्थितियों के अपन को फॉर्मूले पता होना चाहिए, या उनका जो परिणाम आता है कहाँ ज़्यादा होता है कहाँ कम होता है वो इतना अपन को पता होना चाहिए। ये चीज़ें अपन को पढ़नी है। ये तो हो गई यहाँ की बात। अब आगे हम बात करते हैं तो आगे क्या चीज़ आती है, आगे आता है ये इन सभी टॉपिक्स की क्लास की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर जाकर देखिएगा। तो इसमें जो अगला है आपका विद्युत विभव बिंदु आवेश के कारण, यानी कि एक तो विद्युत विभव पढ़ना है अपन को। विद्युत विभव क्या होता है कि विद्युत विभव किसी एक बिंदु आवेश को एक, एक जगह दूसरी जगह तक ले जाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। उसकी डेफिनेशन, उसका फॉर्मूला, और उसके अलावा बिंदु आवेश के कारण विद्युत विभव, समविभव पृष्ठ क्या होता है, उसका छोटा सा चार पांच लाइनें हैं उसी के बारे में अपन को पढ़ना है। चालक और अचालक गोले पर विद्युत विभव, यानी कि वही जैसा विद्युत क्षेत्र अपन ने देखा था कि कितने बिंदु पर कितना पर, मतलब कौन सी जगह कितना होता है, गोले से बाहर गोले के अंदर कितना होता है उसके आधार पर। और एक होता है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के कारण विद्युत विभव, यानी कि जैसे अपन ने अभी डायपोल मोमेंट पढ़ा था, यानी कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के कारण विद्युत क्षेत्र निकाला था, उसी प्रकार विद्युत विभव निकालने के लिए भी दो फॉर्मूले, ओनली वो दो फॉर्मूले अपन को ध्यान रखना है। कहाँ जीरो होगा, निरक्ष पर जीरो होगा और उस पर कितना होगा, अक्ष पर कितना होगा, बस इतना पता होना चाहिए। और स्थितिज ऊर्जा जो इंपॉर्टेंट है, स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी उसके बारे में आपको पढ़ना है। आप इन चीज़ों को लगभग लगभग मैं बता दूँ, आप इस जो आपका सामने है विद्युत विभव वाला जो चैप्टर है, इसमें अगर इसको पढ़ने बैठोगे तो मैक्सिमम आप इसको पाँच से सात मिनट में आराम से पढ़ लोगे। पाँच से सात मिनट में इसको आराम से पढ़ लोगे, ज़्यादा बड़ी चीज़ ये नहीं है। ठीक है, आगे बात करते हैं धारिता क्या होती है। पाँच सात मिनट में उसे पढ़ लोगे, पाँच सात मिनट में ही आप धारिता को पढ़ लेंगे। धारिता में आपको धारिता क्या होती है, उसका जो नॉर्मल फॉर्मूला है Q is equal to C V, वो फॉर्मूला आपको याद रखना है। और इसके बाद जो अगला फॉर्मूला बनता है कि गोले के लिए निर्वात और माध्यम में संधारित्र की धारिता क्या होती है, तो आप सभी को पता है सही, four pi, four pi epsilon R वाले जो फॉर्मूला है, C, C is equal to four pi epsilon R, और ये तो किसके लिए, निर्वात के लिए हो गया। और जो आपका होता है किसके लिए, माध्यम के लिए क्या होता है, four, four pi epsilon naught और एप्सिलॉन आर साथ के साथ ही आर इसमें हो जाएगा। तो ये हो गया आपके माध्यम के लिए। और संधारित्र का संयोजन किस प्रकार होता है, समांतर क्रम और श्रेणी क्रम में संधारित्रों का संयोजन करते हैं तो उनमें आवेश समांतर क्रम में समान होता है, कैसा होता है उस प्रकार को आपको देखना है। विभवांतर कौन से क्रम में सेम होता है उस चीज़ को भी ध्यान रखना है। उसके साथ साथ उनका क्रम जोड़ने का तरीका अपन को देख लेना है। संधारित्रों में जो संचित ऊर्जा होती है उसके बारे में अपन को थोड़ा सा देखना पड़ेगा, बस यही चीज़ है। तो पाँच से सात मिनट में आप विद्युत विभव पढ़ सकते हो, पाँच से सात मिनट में आप धारिता वाले जो टॉपिक मैंने बताए इन टॉपिक्स के बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। आपके पास अगर इससे ज़्यादा टाइम है तो आप पढ़ सकते हो, बाकी इतना तो आपको पढ़ना ही होगा अगर डेली ये प्लान आपको फॉलो करना होगा। ठीक है, तो ये तो हो गई फिजिक्स की बात। इसकी लिंक, इन क्लासेज की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। क्लास वन टू थ्री फोर बना के सारे क्लासों की लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप जाकर जरूर विजिट करना। अगर आपके पास नोट्स नहीं है, आपके पास बारी बारी नोट्स है तो आप हमारे शॉर्ट क्लासेस देख सकते हो। अगर पहले पढ़ ले होते आप तो इतनी दिक्कत आपको नहीं आती अभी। चलिए फिर भी कोई बात नहीं, आगे चलते अपन किसकी ओर, केमिस्ट्री की ओर। अगला अपना सब्जेक्ट आता है केमिस्ट्री, यानी कि केमिस्ट्री भी आपको कोई ज़्यादा नहीं है। केमिस्ट्री में सबसे पहला चैप्टर लाया हूँ मैं ठोस अवस्था, जो मैंने अभी कुछ ही दिनों पहले पढ़ाई है। अगर आप मेरी क्लास से पढ़ना चाहो तो भी ठीक है, नहीं पढ़ना चाहो तो मैं मेरी पढ़ोगे तो मैं तो लिंक दे दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप देख लेना। अगर मेरी नहीं पढ़नी तो आप अपने हिसाब से कहीं भी पढ़ सकते हो, आप मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पढ़ना होगा हर हाल में। तो ठोस अवस्था, ठोसों का वर्गीकरण, ठोस अवस्था में अपन को पढ़ना है। ठोसों का वर्गीकरण, आयनिक, धात्विक, ध्रुवीय, अध्रुवीय, वो चीज़ आपको पढ़नी है। क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड। इसके अलावा क्रिस्टलीय व अक्रिस्टलीय ठोस को अपन को पढ़ना है। इनके जो गुण थे, कौन सा किसमें समदेशिक होती है, किसमें विषमदेशिक प्रकृति होती है, किसका कौन को अतिशीतित द्रव बोला जाता है, ये चीज़ें आपको पढ़नी है। जो एक टेबल थी मैंने भी करवाई थी और बुक्स में भी आपको मिल जाएगी, वो टेबल आपको पढ़नी होगी। इसके अलावा क्रिस्टल जालक, क्रिस्टल जालक क्या होता है, क्रिस्टल जालक के बाद S S C, B C C, F C C, H C P, इन सभी में घनत्व, आयतन, समन्वय संख्या और जो इनकी जो भी संख्या है वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो ये चीज़ें आपको पढ़नी होगी इसमें। और ये चैप्टर अकेला मिनिमम दो क्वेश्चंस आपके आएंगे, दो से तीन भी हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम दो क्वेश्चन तो इस चैप्टर से एवरी ईयर आपके नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में आते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं अपन। ठोसों का विद्युत चुंबकीय और पराविद्युत गुण, यानी कि जो भी ठोस हैं, ठोसों में पराविद्युत और विद्युत चुंबकीय, यानी कि ठोसों में विद्युत चुंबकीय और पराविद्युत, इसमें आपका अनुचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लघु चुंबकीय वाले सारे एग्जाम्पल हैं जो मैंने आपको करवाए थे क्लास में। अगर आपने नहीं देखे, कोई भी आपको नहीं पढ़ाएगा ठोसों के अंदर ये चीज़ आपको बिल्कुल कोई नहीं पढ़ाने वाला कि विद्युत चुंबकीय और पराविद्युत गुण क्या होते हैं, मैंने आपको पढ़ाई है, जाकर देखना। ये आपके सिलेबस में एक क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है। चालक, अचालक, अर्धचालक यानी पराविद्युत गुणों के बारे में भी इसमें डिस्कस किया हुआ है, तो वो चीज़ भी आपको पढ़ना जरूरी है। ठोसों का विद्युत चुंबकीय गुण आपको बता दिया है, ठीक है, वो भी पढ़ना जरूरी है। तो दोस्तों आज के इस स्टडी प्लान में आपके लिए ये सब बताया गया है। हालांकि थोड़ा आज प्लान बड़ा हो गया है क्योंकि आज फर्स्ट डे था, तो थोड़ा समझाना जरूरी था, लेकिन आप सभी को इसी तरीके से समझा समझा कर सारा प्लान फॉलो करवाया जाएगा। यानी कि आप डेली अगर ये प्लान को फॉलो करते हो तो आपका सिलेक्शन श्योर है, सौ परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। एस एम एस कॉलेज के लिए अगर आपकी उम्मीद भी नहीं है, अभी भी अगर आप प्लान स्टडी स्टार्ट करते हो, आज से भी पढ़ना स्टार्ट करते हो, तो अभी आपको सौ परसेंट है कि आप सिलेक्शन ले लोगे। किसमें, एसएमएस नर्सिंग कॉलेज में आप 100% अभी भी पढ़ना शुरू करोगे तो सिलेक्शन ले सकते हो, लेकिन रेगुलर इस प्लान को पूरी तरह से फॉलो करना होगा। आज फर्स्ट डे प्लान था तो बताना कमेंट करके कि ये प्लान क्या आपके लिए सही रहेगा या सही नहीं रहेगा। अपने मम्मी पापा के बारे में सोच के इस प्लान को आज से ही फॉलो करना स्टार्ट करना। दोस्तों मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी इस प्लान के नीचे गालियाँ भी देंगे, लेकिन मैंने ये प्लान सोच समझ के बनाया है। मतलब जो आज का प्लान था, आज का प्लान टोटल कितने मार्क्स का है, दो, दो मार्क्स इधर और दो मार्क्स, तीन, पाँच और दो, मतलब दो मतलब तो दोस्तों ये प्लान आपका रहने वाला है। आज के प्लान को अगर आप पढ़ते हो तो आपके छः क्वेश्चन मिनिमम आपके राइट होने वाले हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन, अगले प्लान में, और अगले क्लास जरूर लेना। तीन बजे आपकी फिजिक्स की, पाँच बजे केमिस्ट्री की और सात बजे आपकी बायोलॉजी की क्लास होती है। धन्यवाद।